कि इस तरीके की जो गड़ना हुई है उसकी पुलीस जाज जो गड़वट पाई जा रहे हैं उनका साथ देने के लिए सुप्रीम कोट के अधिवक्ता एडवोकेट भानुपरताब जी हमारे बीच में है कि इस तरीके की जो केस होते हैं यह फोजदारी है और इस मडर के केस के स्पेसिलिस्ट हैं आया हम इन से जानकारी लेते हैं कि इस के अंदर जो इस तरीके पुलीस ने जो अपना रवह अपना एक कोल डिटेल पर ही उस लड़के को पकड़ा गया और लड़के को पकड़ने के बाद में जो डाकॉमेंट से जो एविडेंस है व कि बेगुनाहों को फसाना और उत्तर प्रदेश पुलिस ज्वारा बेगुनाहों को फसाना कोई नई बात नहीं है अभी आपने देखा होगा बहुत हल्ला मचा है उस पे नौएडा में भी एक पुलिस वाले ने इंस्पेक्टर ने जो उसको एक बेगुना व्यक्ति को गो कहीं भी चश्मदीत गवा नहीं है इसका मतलब यह है कि सरकमिस्टेंशल एविडेंस वै यानि पारिश सितिकिया साच्छ जो है उस पर ये केस निरभर है तो आप एक व्यक्ति को घर से बुलाते हैं उसके बाद में उसके माता पिता से परिवार के लोगों से दबाम में आ क्राइंच कराई जाए कि सारे मामलेक हो लेकिने श्मयच कराई जाए किसी भी निस्पक्श एजैणसी से कराई जैई वह नेखी इस्पेशल पुलिस हो यहां की क्राइं ब्राइंच हो सीबी आई हो चाहे जो से एसेस्पी खुद करें smallest कोई वह करें कुई भी व्यक्ति हो प्रपिट शाहिसन की जिम्मेदारी है। यही हमारी मांग है, यही हम सब लोग चाहते हैं। चीह प्रशासन को क्या दिक्कत है SSP को ASP को प्रशासन को किसी भी वक्ति को इस बात में क्या पत्ती हो सकती है तो इस से बड़े दुखत की क्या बात होगी दुखी कि SSP और SP और DM जो हब पबलिक के नौकर है उसको दुख है कोई कस्ट है वो अपनी बात कहना चाया तो मिलने में क्या दिक्कत है यही से पता लग जाती है कि प्रशासन कितना बाइस ठोके काम कर रहा है पहले मिलो इनसे इनकी बाझ सुनो और इनकी बाझ सचे तो उसे रिकांट करो वही सारी चीश आनी चीश सामने दोशी बचना नी चीश है अगर ये लड़का भी दोशी है तो आप सबूतों के साथ बताओ नो आप और अगर कोई और दोशी है तो वो दोशी में नी बचने चीश है एक तरफ जहां दो लड़किया मरी है उतना ही संगीन मामला है उनके लिए भी उनका परिवार है सारा है सब को दुख है इन सब को भी दुख है लेकिन हम यह चाहते हैं कि जो दोशी हो वो फसाए जाएं वो पकड़े जाएं उनको और असकर के जेल बहचा जाएं उनके किलाब कारवाई हो निर्दोश लोगों को नहीं फसाए जाएं मैं जानता हूं गाज़ेबाद में भी एक मैटर इसी तरह का है साथ किलोमीटर दूर फरिदाबाद में बैठे हैं लोग और जहां पर मर्डर हुआ है नौइडा उसके हिंडर के पास में वहां पर जो मरने वाला है और एक जिसको गोली लगी केवल वह दो लोग थे और तीसरा कोई व्यक्ति नहींता है एक वैक्ति आता है दो गन्टे बाद वो केता कि मैं साथ में और वहीं पर पुलिक एक व्यक्ति ने वीडियो बनाई हुए और वही tornar देसे और सारी बात हमने डीजीपी तक को कोई सुनने को तयार नहीं है। तो कैसे विश्वास कर लिया जाएगा। इनकी बात जो हैं, इनका दुख है बिल्कुत सही है। इनका कहना बिल्कुत सही है। क्या दिकें पृषिप्रशासन को। सुनें इनकी बात, रिकॉड करें इनकी बात, डोसी होस के खिलाब कारवी करें